राधे राधे दोस्तों तो आप लोग कैसे हैं? आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और देखिए, तीन चार दिन से यहाँ बारिश हो गया है मतलब हो रहा था, क्योंकि यहाँ पर सरस्वती पूजा के एक दिन पहले से ही मौसम ख़राब है और तीन आज चौथा दिन है, बहुत बारिश हुआ है, लेकिन आज सुबह से थोड़ा दिन साफ़ किया है, क्योंकि धूपा तो नहीं उगा लेकिन थोड़ा सा मतलब साफ़ जैसा दिन लग रहा है। और देखिए, यहाँ पर हम छत पर आ गए हैं, सोचे तीन चार दिन से छत पे नहीं गए हैं, बारिश हो रहा था तो चलते हैं छत पर। तो यहाँ पर देखिए, ये हमारा बकलों का पेड़ भी है इधर, और इधर देखिए ये साग का हम बीज बनाए हैं जो आपको हम दिखा रहे हैं। यहाँ पर देखिए, दो दिन से बारिश हो गया है तो बाहर भी मिट्टी मिट्टी जैसा हो गया। तो ये हमारा साग का जो पेड़, इसी में से हम साग तोड़ तोड़ के इसको खिला रहे हैं। अभी बहुत दिक्कत चल रहा है क्योंकि बाहर बारिश भी हो रहा है, तो मिट्टी में घास लाने का मतलब मिट्टी में घास लाने जाएँगे तो पूरा मिट्टी मिट्टी लग जाएगा और अभी अच्छा भी बहुत अच्छा नहीं लगता है। तो अभी इसका घर ही के खाना से काम चला रहे हैं। कभी साग तोड़ के देते हैं, कभी धनिया के पत्ता तोड़ के देते हैं, कभी ब्रोकली का पत्ता देते हैं, मतलब जो ही खाता है वो देते हैं। और फिर मटर का ये छिलका भी खाता है और वो भी देते हैं। अभी इसका पिंजरा में देखिए यहाँ पर टमाटर भी रखा हुआ है, ये टमाटर भी खाता है, टमाटर का पत्ता मतलब जो इसको दे दीजिएगा सब खाएगा। और मतलब सोचना नहीं पड़ता है कि इसको क्या खिलाएं, लेकिन हाँ एक बात है कि घर का खाना देते हैं तो ये पिंजरा ज़्यादा गंदा करता है, तो इसलिए इसको ज़्यादा हम बाहर का ही मतलब घास पत्ता पुत्ती सब्जी का छिलको यही सब देते हैं। और ये दिन भर खाते रहता है, हमको दिन भर पिंजरा साफ करने। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, लग रहा है कितना ही भूखा हुआ है, पर नहीं, इसको हम अभी एकदम पाँच मिनट पहले पूरा अच्छा से खाना खिलाए हैं। उधर वाले छत पर ब्रोकली का पत्ता तोड़ के दिए हैं, बैगन का, बैगन का नहीं मतलब टमाटर का। और उसके बाद इधर देखिए साग खा रहा है। अभी भी एकदम अजीब सा इसका स्थिति है, इसका पेट भरता ही नहीं है और कभी थकता भी नहीं है खाने से। यहाँ पर देखिए कैसे खा रहा है, लग रहा है कि कितना दिन से भूखा हुआ है। और इसको खाते देख के हमको बहुत अच्छा लगता है। देखिए यहाँ पर इसको, अब आइए इसको तो अब आया हुआ हमारे घर में छः सात महीना हो गया, तो ये अच्छी तरीके से हम लोग को एकदम पहचान लिया है। कोई बाहर वाला इसको छूता है या पिंजरा में हाथ डालता है तो ये उसको मतलब हाथ अपना जो हाथ नाखून है उससे नोचे लगता है, लेकिन हम अंदर हाथ भी डालते हैं, इसको सहलाते हैं चाहे कुछ भी करते हैं तो ये कुछ नहीं करता है। घर, हमारे घर में सबको ये पहचानता है और हमको बहुत ये अच्छा लगता है इसके साथ। इधर देख सकते हैं आप हमारा छत पर कितना सारा कपड़ा फैलाया हुआ है और सूखा नहीं है, मतलब तो छोड़ दिए, क्या करें, इसको वापस हमको धोना पड़ेगा। और इधर देख सकते हैं ये बकलों का पेड़ है, छोटा छोटा आपको दिख रहा है, इसमें भी फूल आ रहा है। तो बकलों का दाल होता है, बकलों का मिक्सचर बनता है और बकलों का सब्जी बनता है। तो इसलिए बकलों का देखिए यहाँ पर एक पेड़ है, इसमें फूल आ रहा है, आपको हम दिखा रहे हैं। देखिए छोटा छोटा जो है उजला उजला, इसमें फूल है और ये मटर जैसा फलता है, मतलब इसमें फल फली जो लगता है जो मटर जैसा होता है और इसका सब्जी बहुत ही अच्छा होता है।
और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर देखिए हम ये लगाए हुए हैं और ये बहुत कम मेहनत में आपका हो जाएगा। इधर देखिए एक फूल का पेड़ है और इसमें फूल बहुत सुंदर आए हुए हैं। और इधर देख सकते हैं आप, हम दूसरे छत पर चल रहे हैं मतलब इधर आ रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं। जो इधर देखिए हमारे घर के अगल बगल मौसम कितना भी ख़राब किया हुआ है, फिर भी पेड़ पौधा के लिए पानी पड़ गया तो बहुत अच्छा हुआ। यहाँ पर देखिए पूरा हरा भरा एकदम पेड़ दिख रहा है और ये हमारा ओड़हुल का फूल का पेड़ है। और यहाँ पर देखिए ये अपने आप इसमें सरसों भी हो गया है। और इधर हम दो ही वो, इधर इस तरफ़ दो ही वो गमला रखे हैं, ज़्यादा नहीं रखे। और देखिए अनार में हमारा फूल तो आ रहा है, पर पता नहीं हवा के चलते या फिर गिलहरी गिरा रही है फूल को, हमको पता ही नहीं चल रहा है। तो इसका कुछ करना पड़ेगा। यहाँ पर ये देखिए, ये भी फूल सुंदर लग रहा है। और चलिए आपको हम आगे वाला छत पर ले चलते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, इधर भी हमारा पूरा कपड़ा फैला हुआ है, धूपा भी नहीं किया है। तो धूपा का इंतज़ार कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए, इधर भी बारिश हो गया है तो अच्छा मतलब पेड़ पौधा बहुत अच्छा देखने में लग रहा है। तो एक चीज़ का दिक्कत होगा तो एक चीज़ का आराम होगा तो एक चीज़ का दिक्कत तो होगा ना। पेड़ पौधा को बहुत अच्छा लग रहा है मतलब उसको पानी मिला है तो उस, वो बहुत अच्छा लग रहा है देखने में, लेकिन हम लोग इंसान हैं तो हम लोग को ज़्यादा बारिश होता है तो दिक्कत हो जाता है। और इधर देख सकते हैं कल और परसों दो दिन हम छत पे नहीं आए हैं। और कल थोड़ा सा आए थे तो ये स्ट्रॉबेरी लाल नहीं हुआ था, हरा ही था, हम देख के गए थे। और देखिए आज सुबह जब हम छत पर आए हैं तो स्ट्रॉबेरी हमारा लाल हो गया है। और देखिए कितना सुंदर भी और बहुत सारा फल लगा हुआ। और इसमें चिड़िया आती है, पता नहीं क्या खाता है, हमको समझ में नहीं आता है। पूरा देखिए जो हम ये क्या बोलता है इसको, धान का जो अटिया बोलता है हमारी तरफ़, अटिया को काट के रखे हैं, पूरा ऊपर फैला दिया है। देख सकते हैं आप, पूरा गमला से बाहर कर दिया है। तो हम आते हैं तो अंदर रख देते हैं, सरिया देते हैं। देखिए फिर ऐसे एकदम बेकार कर दिया है, पर वो पक्षी है उसको क्या कह सकते हैं। और ये देखिए हमारा टमाटर का पेड़ हमको एक बाहर ये मिला था दीवार पर, तो वहीं से हम इसको ला के यहाँ पर लगा दिए। और ये मिर्च का पेड़ है, हमको इसको निकालना है, तो थोड़ा धूपा करे, अच्छा मौसम करे तब इसको हम निकाल देंगे। और देखिए इधर मिट्टी उट्टी ये वाला में से ये जो कार्टून आपको दिख रहा है खाली है, उसमें से हम मिट्टी निकाले हैं और उसमें दूसरा मिट्टी डाले हैं। तो ये सभी बहुत सारा काम अभी मेरा छत पे पड़ा हुआ है, पर बारिश तीन चार दिन से हो रहा है तो पूरा काम ही खराब कर दिया है। और देखिए कितना सुंदर इधर गुलाब भी लग रहा है खिला हुआ है और सीम भी तोड़ने जुगत हो गया है, मतलब तोड़ने लायक हो गया है और इसको भी हम तोड़ेंगे।
तो सोच रहे कोई रेसिपी बनाएँगे, हमारा एक रेसिपी का भी चैनल है, आप उस पर जा के देख सकते हैं। वो रीता जी बिहारी किचन करके हमारा रेसिपी का चैनल है, उस पर भी आप जाके देख सकते हैं। उस पर भी हम, हमारा जो भी हम छत पर से मतलब कि सब्ज़ी तोड़ते हैं, अधिकतर उसका रेसिपी बनाते हैं। और इधर देखिए, ये रामबान का पेड़ है, इसको हम लगाए थे। तीन चार दिन हो गया, चार पाँच दिन हाँ जिस दिन लगाए थे उसका कल ही के बारिश हो गया था। ये भी ठीक ठाक चल रहा है। और इधर देखिए, टमाटर भी अच्छा चल रहा है, इसमें देखिए फूल भी आ रहा है। अब बहुत सारा ये मतलब फल भी इसमें बन रहा है। छोटा छोटा दो तीन गो बैंगन भी है तो देखिए कहिया हम तोड़ते हैं तो जो जिस दिन सब्ज़ी तोड़ेंगे उस दिन पूरा जो भी थोड़ा बहुत है सब तोड़ लेंगे। इधर भी देखिए, इस इधर वाला भी पर में भी सीम है, दोनों तरफ़ सीम हमारा फरा हुआ है तो तोड़ेंगे। और इधर देखिए काला काला मिर्च है तो इसको सोच रहे हैं कि इसको कटिंग कर दें ताकि इसका अच्छी तरीके से ग्रोथ मतलब कि अच्छा हो जाए। और यहाँ पर देखिए ये भी इस, उस छत से इस वाले छत पर ये भी आ गया है। और देखिए अभी मौसम तो पूरा साफ़ नहीं हुआ है, फिर भी कोई बात नहीं है, जो हम लोग का काम है हम लोग करेंगे। अब मौसम का जो अपना काम है वो अपना करे, उसमें क्या है। और देखिए छत हम लोग के तरफ़ लाइट भी ख़राब हो गया है, पता नहीं कब बनेगा। और नीचे देखिए गली का कितना हाल ख़राब हो रखा है। तो छत पर आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है और मन भी खुश हो जाता है। तो अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी दबा ले।